नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक ऑर्थोडॉक्स टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग बात करने वाले हैं वॉल्केनोस के बारे में, ज्वालामुखी, राइट। हाल ही में एक स्पेक्टेकुलर इरप्शन हुआ है इटालियन volcano Mount Etna में। तो हम लोग आज बात करेंगे वॉल्केनोस के बारे में, डिफरेंट टाइप्स ऑफ वॉल्केनोस और वॉल्केनोस इरप्ट क्यों होते हैं। उससे पहले हम लोग Mount Etna के बारे में जानेंगे और अंत में आपके लिए एक सवाल भी है, किस तरह के इसके ऊपर सवाल बन सकते हैं कॉम्पिटिटिव exam में, एमसीक्यूज या फिर इन जनरल सब्जेक्टिव टाइप के सवाल भी। तो let us begin our discussion, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। But before that, I am your friend Rahul Saigaonkar. अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the IDs that are given here. इसके अलावा study iq आपके लिए खुशखबरी लाया है, we have a smart course. अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज डाउनलोड कीजिए हमारा ऐप और जानिए इसके बारे में और भी ज्यादा, और प्लीज सब्सक्राइब कीजिए study iq को। राइट, खबर तो मैंने आपको बता दी है कि Mount Etna italy का एक इंपॉर्टेंट एक्टिव volcano हो, वो इस साल 2021 में पहली बार इरप्ट हुआ है। तो चलिए जानते हैं इस Mount Etna के बारे में। उससे पहले इरप्शन की कुछ फोटोज देख लेते हैं। जैसे देखिए, बहुत ही स्पेक्टेकुलर ये volcano इरप्ट हुआ था। इसकी सैटेलाइट इमेजरी आप देख सकते हो कि मैग्मा किस तरह से बाहर आके लावा फ्लो हो रहा है यहाँ पे। और ये तो एक इमेज है स्मोक प्लूम्स की, जिसकी वजह से हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि volcano इरप्ट होने के बाद जो स्मोक प्लूम्स होते हैं वो बहुत वीक्स तक होते हैं, जिसकी वजह से एयर ट्रैफिक के ऊपर भी प्रभाव पड़ सकता है और इन जनरल इससे क्लाइमेट पॉजिटिव इंपैक्ट भी पड़ता है, टेम्पररी कूलिंग होता है अर्थ का because of the volcano eruption. तो these are the pictures of Mount Etna erupting. तो चलिए देखते हैं कि Mount Etna एग्जैक्टली आता कहां है। देखिए, सबसे पहली चीज आपको जाननी है कि Mount Etna किस कंट्री में है। Mount Etna आता है italy में, italy is in Europe और italy एक पेनिनसुलर कंट्री है which extends into the Mediterranean Sea. तो italy का एक आइलैंड है सिसिली। सिसिली के ईस्टर्न कोस्ट में, I would say north eastern coast में यहां पे आता है Mount Etna. और Mount Etna के अलावा भी italy में बहुत सारे एक्टिव volcano से बहुत सारे फेमस वॉल्केनोज भी हैं। आपको याद रखना है अगर आप कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे हैं। ये माउंट वेसुवियस यहाँ पे आता है italy में, माउंट स्ट्रोम्बोली है वो भी एक एक्टिव volcano है। इसके अलावा Vulcano is another active mount और active volcano in Italy, right. इसके अलावा italy से जुड़े हुए कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको चीजें जाननी है। italy के इर्द गिर्द जो सीज हैं इसके लिए इसके ऊपर फोकस कीजिएगा। There is Adriatic Sea towards the eastern side, Tyrrhenian Sea towards the western side और सदर्न साइड में आता है आयोनियन सी। क्योंकि कई बार ऐसे सवाल आ जाते हैं कि इन सीज को, जो आयोनियन सी है, एड्रियाटिक सी है, टिरेनियन सी है, इनको ईस्ट टू वेस्ट या फिर वेस्ट टू ईस्ट ऑर्डर करने के ऊपर भी सवाल आ जाते हैं, तो इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए। तो चलिए जानते हैं Mount Etna के बारे में, क्या ये पहली बार इरप्ट हुआ था। देखिए, एक और मेजर इरप्शन हुआ था 1992 में, लेकिन Mount Etna is very very active volcano. बहुत बार छोटे मोटे इरप्शंस हो चुके हैं, मेजर इरप्शंस भी हो चुके हैं। Mount Etna जैसे कि मैंने बताया उसका दूसरा नाम है मॉन्जीबेलो। ये एक एक्टिव स्ट्रेटो volcano है। हम लोग देखेंगे कि स्ट्रेटो volcano होता क्या है थोड़ी देर में।
ईस्ट कोस्ट पे आता है सिसिली के in the metropolitan city of Catania. और अगर हम लोग 2000 के बाद देखिए, 2000 के बाद भी ये क्या काफी एक्टिव रहा है। फ्लैंक इरप्शंस हो चुके हैं, हम लोग थोड़ी देर में जानेंगे फ्लैंक इरप्शन होता क्या है। 2001 में, 2 में, 2004 में, 2008 में फ्लैंक इरप्शंस हो चुके हैं और मेजर इरप्शंस भी हुए हैं, यानी कि समिट इरप्शंस 2006 में, 2008 में, 2012, 18 और अभी 2021 में ये समिट इरप्शन हुआ है। चलिए जानते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ Volcano. मैंने यहाँ पे मेंशन किया स्ट्रेटो Volcano. ये स्ट्रेटो Volcano होता क्या? अगर हम लोग इन जनरल बात करें टाइप्स ऑफ वोल्केनोज की, Volcano के शेप के ऊपर होता है, Volcano की फीचर्स के ऊपर उनको क्लासिफाई किया गया है। सबसे पहला है सिंडर कोन Volcano. ये टॉल Volcano होता है और एक ही एक सेंट्रल वेंट यहां से निकलता है। आप देख सकते हो कि यहां पे सेकेंडरी फिशर्स नहीं है, यानी कि एक ही एक सिंडर कोन निकला हुआ है। टॉल होते हैं, फॉर एग्जांपल, अ, माउंट माउना किया है, एक एग्जांपल है सिंडर कोन Volcano का। इसके अलावा जो मैंने स्ट्रेटो Volcano बताया उसका दूसरा नाम है कंपोजिट Volcano. और इस कंपोजिट Volcano में आप देख सकते हो इसकी हाइट सिंडर कोन Volcano से थोड़ी सी कम होती है और यहाँ पे एक सेंट्रल वेंट तो होता ही है जहां से मैग्मा निकलता है, लेकिन यहाँ पे सेकेंडरी साइड वेंट्स भी होते हैं। और मैंने आपको बताया कि फ्लैंक इरप्शन यानी कि this eruption not through the central vent but through some other opening. अब इसके अलावा एक और टाइप का Volcano होता है shield volcano. Shield volcano normally height उसकी बहुत कम होती है और आपको shield volcano it is spread out for a very very long distance. आपको टिपिकली ये शील्ड Volcano मिलेंगे हवाई में, यूएस की जो स्टेट है हवाई, वहां पे आपको मिलेंगे। और एक और है लावा डोम या यानी कि कैल्डेरा Volcano. कैल्डेरा Volcano मतलब यहाँ पे मैग्मा जो होता है सेंट्रल वेंट से ही निकलेगा, लेकिन बहुत ज्यादा एसिडिक होता है, बहुत ज्यादा थिक होता है। तो जैसे ही वो इरप्ट होगा तो वो दूसरे डिस्टेंस में नहीं जाएगा और खुद ही यहाँ पे कोलैप्स हो जाएगा और बहुत बड़ा एक डिप्रेशन बना देगा। उसको बताते हैं क्रेटर या फिर कैल्डेरा। और कई बार बारिश होके वाटर सोर्स बन के यहाँ पे कैल्डेरा लेक भी बन जाता है। और आपको कैल्डेरा लेक्स बहुत सारे मिलेंगे न्यूजीलैंड में, टिपिकली आपको बहुत सारे कैल्डेरा वोल्केनोस मिल जाएंगे, राइट। तो ये था हमारा डिस्कशन टाइप्स ऑफ वोल्केनोस के बारे में। अब हमारा मेजर सवाल आएगा, ये Volcano इरप्ट हो गया, सवाल उठता है वोल्केनोस इरप्ट क्यों होते हैं। देखिए सिंपल सी एनालॉजी मैं आपको देता हूं। अगर घर पे आप कुकर, अ, प्रेशर कुकर है, घर के, घर के अंदर प्रेशर कुकर में आपने कुछ रखा हुआ है, समझ लीजिए पानी रखा है और नीचे से हीट दे रहे हैं, दिस इज इलेक्ट्रिक, अ, कुकर, यहाँ पे आप इलेक्ट्रिसिटी से हीट दे रहे हैं। तो हीट देने से प्रेशर अंदर इंक्रीज होगा क्योंकि लिड बंद है, यानी कि ऊपर से बंद है, तो अंदर प्रेशर डेवलप होगा। इतना प्रेशर डेवलप होगा कि इवेंचुअली स्टीम बाहर आएगी, यानी कि इरप्शन हो जाएगा। Volcano के भी कॉन्सेप्ट कुछ इसी तरह का है। अब एनालॉजी से हम लोग देखें तो आप पूछोगे सर लिड क्या है? देखिए लिड है अर्थ का क्रस्ट, यानी कि अर्थ के जो क्रस्ट के प्लेट्स हैं वो लिड बन जाएंगे। उसके नीचे मटेरियल क्या है? उसके नीचे है मटेरियल मैग्मा। मैग्मा क्या है? लिक्विफाइड बेसिकली स्टोन्स जो अर्थ की हीट की वजह से लिक्विफाइड हो चुके हैं। तो ये एक लिड के नीचे मोल्टन मास है, उसको कहते हैं मैग्मा। धीरे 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 प्रेशर डेवलप होता है और प्रेशर एक लेवल के बाहर जब निकलेगा तो ये इरप्ट हो जाएगा बाहर, राइट। और ऐश क्लाउड भी बाहर आएंगे, साइड वेंट्स भी निकलेंगे, जैसे मैंने आपको बताया। अब सवाल ये उठता है कि सर प्रेशर कुकर में मैंने नीचे से गैस लगाया या फिर इलेक्ट्रिसिटी दी, लेकिन इस पर्टिकुलर volcano को कहां से हीट मिल रही है? इसको हीट मिल रही है अर्थ के कोर से। अर्थ के कोर का टेम्परेचर बहुत हाई है, तो इसीलिए धीरे धीरे से इरप्शन हो जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि सर कब होगा? इसका जवाब देना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वोल्केनिक इरप्शंस काफी कॉम्प्लेक्स और डाइवर्स होते हैं और इवेंट्स कुछ इस तरह से होते हैं कि साइंटिस्ट भी बहुत ज्यादा प्रेडिक्ट नहीं कर पाते। ऑल्दो हमारे पास टेक्नोलॉजी काफी बढ़ चुकी है तो एक अप्रोक्सीमेट, अ, फिगर जरूर आ सकता है, but still it is a very very complex process. तो मैंने आपको बताया कि मैग्मा क्या होता है। मैग्मा अर्थ का क्रस्ट जो है, मैंने आपको बताया लिड था, उस लिड के नीचे मोल्टन रॉक है जो पिघला हुआ है, तो ये मेल्टेड है, यानी कि इसकी डेंसिटी ये लिड यानी कि क्रस्ट से भी कम है। तो अगर डेंसिटी कम रहेगी कि तो ऑब्वियस ही है कि मैग्मा ऊपर आने की कोशिश करेगा, बिल्कुल राइट। तो ये तो एक लॉजिक बनता ही है। इसके अलावा मैग्मा के अंदर क्या होता है? मैग्मा के अंदर होता है layers of molten rock, agreed. उसके अलावा होता है carbon dioxide predominantly, water vapour और सल्फर डाइऑक्साइड, और इन तीनों का बहुत बड़ा रोल है इरप्शन में। तो चलिए जानते हैं एग्जैक्टली क्या होता है। देखिए अगर हम लोग देखें, पहले तो मैग्मा है, magma is in liquid state, this is the liquid state, और इसके ऊपर एक लिड है यानी कि अर्थ क्रस्ट। छोटी सी ओपनिंग अगर मिल जाएगी तो वो इरप्ट हो जाएगा। सबसे पहली चीज, ये लिक्विड ऊपर आने की कोशिश करेगा क्योंकि डेंसिटी कम है, ऑब्वियस चीज, लेकिन अंदर में कुछ और भी प्रोसेस हो रहा है। मैंने आपको बताया था कि मैग्मा के अंदर वाटर वेपर भी है। ये जो वाटर वेपर है, गर्मी से धीरे-धीरे इसके बबल्स एस्केप होते हैं, राइट, एस्केप होने की कोशिश करते हैं, धीरे-धीरे निकलते हैं, और जैसे ही बबल बर्स्ट होगा तो वो गैस जो होगी कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, इसकी रिलेटिव डेंसिटी को बढ़ाएगा, और इसकी रिलेटिव डेंसिटी बढ़ेगी धीरे-धीरे तो ये गैस एक्सपैंड होना शुरू होगी, और ये इतना ज्यादा एक्सपैंड होती है कि उनकी ओरिजिनल साइज से थाउजेंड टाइम्स ज्यादा हो जाते हैं। तो इसकी वजह से प्रेशर इंक्रीज होता रहता है नीचे, और एक लेवल आ जाएगा जब प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ गया कि volcano इरप्ट हो जाएगा। So this is the process. और जैसे मैंने आपको बताया कि कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, हीट कहां से आ रही है? From earth core, and because of this particular complex process, the combination of water vapour, combination of carbon dioxide and sulphur dioxide, जहां पे कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड एक्सपैंड होते हैं ओवर टाइम, इवेंचुअली वो इरप्ट कर जाएगा, right. So this is the way volcano erupts. अब इस चीज पे सवाल कैसे बन सकते हैं? देखिए अगर यूपीएससी सिविल सर्विस की एग्जामिनेशन आप तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली एक क्वेश्चन आ सकता है, explain the process of eruption of volcano, क्योंकि Mount Etna अभी इरप्ट हुआ है तो उसके ऊपर सवाल आ सकते हैं। तो यू हैव टू एक्सप्लेन, आप यहाँ पे फिगर वगैरह बना के आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि टेक्निकली क्या हो रहा है करके। इसके अलावा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में एमसीक्यू बहुत ज्यादा आता है इस चीज पे। किस तरह के आते हैं मैं आपको उदाहरण देता हूं। सिंपल सा है, लोकेशन के ऊपर जैसे हम लोगों ने बात की Mount Etna के बारे में, अभी आपको पता चल चुका है कि ये जो स्टेटमेंट वन या फिर पेयर वन है वो करेक्ट है, क्योंकि Mount Etna आता है italy में, लेकिन मुझे नहीं पता है कि माउंट मेयन कहां पे है, माउंट क्रेकेटोआ कहां पे, माउंट सेंट हेलेंस कहां पे। तो इन सब चीजों के बारे में आपको जानकारी लेनी पड़ेगी, which are the important active volcanoes etcetera, या फिर dormant volcanoes, very famous volcanoes, उसकी लोकेशन के बारे में देखिए। इस तरह के पेयर पे सवाल आ सकते हैं, या फिर एग्जाम्पल आ सकता है कि इस तरफ समझ लीजिए एक volcano दिया हुआ है और उस volcano का टाइप बताया गया, जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया cinder volcano, calderas etcetera etcetera. तो आप मुझे आंसर बताइए कमेंट सेक्शन में, इसका सही जवाब क्या है, थोड़ा सा रिसर्च करके। That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।